इस वीडियो में हम द्विघातीय समीकरण यानी कि क्वाड्रेटिक इक्वेशंस की चर्चा करेंगे, जो कुछ इस तरह के होते हैं, जैसे ए एक्स का वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर शून्य। ठीक है तो ये जो समीकरण है, इन्हें हम कई तरीके से हल कर सकते हैं। उसका एक तरीका तो ये है कि हम मध्य पद को विभाजित कर लें और इन्हें हल कर लें, लेकिन दूसरा तरीका ये है कि हम यहाँ पर द्विघातीय हल का उपयोग कर सकते हैं, जिसमें जो x का मान होता है वो होता है ऋण b, इसके बाद धन ऋण b का वर्ग ऋण चार ए सी और इसका हम लेंगे वर्गमूल बटे दो ए। ठीक है तो ये इसका हल होता है, इसका भी हम उपयोग करके ऐसे समीकरण को हल कर सकते हैं। अब कई बार प्रश्न में हमें ऐसे भी समीकरण मिलते हैं जो दिखने में तो द्विघातीय समीकरण नहीं लगते, लेकिन हम उन्हें द्विघातीय समीकरण में बदल करके उन्हें हल कर सकते हैं। ऐसा हम कैसे कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो मान लीजिए कि हमारे पास एक समीकरण है एक बटे एक्स ऋण तीन और ऋण दो बटे दो एक्स ऋण तीन, ठीक है, दो एक्स ऋण तीन बराबर है तीन बटे पाँच, ये हमारा समीकरण है। अब इसे हम कैसे द्विघातीय समीकरण में बदल सकते हैं, आइए देखते हैं। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारा पहला पद है उसके अंश और हर दोनों में दो एक्स ऋण तीन का गुणा कर दें और दो, जो दूसरा पद है उसके अंश और हर में एक्स ऋण तीन का गुणा कर दें। तो ये क्या हो जाएगा हमारा समीकरण, यहाँ पर हम दो एक्स ऋण तीन का गुणा पहले पद में करते हैं तो ये हमें मिलेगा दो एक्स ऋण तीन बटे एक्स ऋण तीन हमारे पास पहले से है और दो एक्स ऋण तीन का हम गुणा कर रहे हैं तो ये हो जाएगा दो एक्स ऋण तीन, ये हमारा पहला पद हुआ। इसके बाद ऋण दूसरे पद में हमें x ऋण तीन का गुणा करना है तो ये हो जाएगा दो एक्स ऋण तीन और यहाँ पर नीचे हमें जो हर है उसमें क्या मिल जाएगा, दो एक्स ऋण तीन हमारे पास पहले से है और x ऋण तीन का हम यहाँ पर गुणा कर रहे हैं और इसके बराबर में हमारे पास है तीन बटे पाँच। ठीक है, अब ये जो हमें समीकरण मिला इसमें हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि दोनों पदों के जो हर हैं वो समान हैं। हर समान है इसका मतलब ये है कि हम इन्हें आसानी से घटा सकते हैं। तो अब यदि इन्हें हम घटाएं तो क्या हो जाएगा, दो एक्स ऋण तीन और इसके बाद ऋण दो और एक्स ऋण तीन यहाँ पे हमें मिलेगा और जो इसका हर है वो हमें मिल जाएगा एक्स ऋण तीन पहले कोष्टक में और दूसरे कोष्टक में दो एक्स ऋण तीन ये गुणे में है, बराबर हो जाएगा तीन बटे पाँच। ठीक है, इसको आगे हम हल करते हैं तो ऊपर जो ये कोष्टक है इसे हम तोड़ लेते हैं तो क्या हो जाएगा दो एक्स ऋण तीन, अब ऋण दो का एक्स से गुणा करेंगे तो दो एक्स मिलेगा और ऋण दो का तीन से गुणा करेंगे तो यहाँ पे हमें छः मिलेगा और इसके नीचे हमें मिल जाएगा एक्स ऋण तीन गुणा दो एक्स ऋण तीन बराबर तीन बटे पाँच, ये हो गया। अगले चरण में क्या हो जाएगा यहाँ पर? यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो दो एक्स है ये धनात्मक है और ये वाला दो एक्स ऋणात्मक है, तो ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारे पास बचेगा ऋण तीन और धन छः। मतलब हम जब छः में से तीन को घटाएंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा तीन बटे एक्स ऋण तीन पहले कोष्टक में, और दूसरे कोष्टक में हमें मिलेगा दो एक्स ऋण तीन और इसके बराबर में हमें तीन बटे पाँच। अब चूंकि बराबर के दोनों तरफ हमें अंश में तीन मिल रहा है, इसका मतलब हम तीन से तीन को भाग दे करके इसे शून्य कर सकते हैं। तो जो अगला चरण है उसमें हमें समीकरण क्या मिलेगा, हम इसे लिख सकते हैं। यदि हम इसका तिर्यक गुणा कर लें तो हम लिख सकते हैं x ऋण तीन गुणा दो एक्स ऋण तीन बराबर पाँच। ठीक है, अब क्या करना होगा हमें, हम इसे और सरल करने के लिए पहले कोष्टक के प्रत्येक पद का गुणा दूसरे कोष्टक के प्रत्येक पद से कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, ये x का गुणा दो एक्स से होगा तो हमें मिलेगा दो एक्स का वर्ग। इसी तरह से x का तीन से जब हम गुणा करेंगे तो तीन एक्स मिलेगा। अब हम तीन का भी गुणा कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, ये तीन गुणा दो यानी कि यहाँ पे हो जाएगा ऋण छः एक्स और इसके बाद तीन गुणा तीन यानी दोनों ऋणात्मक है तो यहाँ पे धन धनात्मक संख्या आएगी धन नौ बराबर पाँच। ठीक है, अब इस पाँच का हम यहाँ पर पक्षांतरण कर लेते हैं और ये जो यहाँ पे तीन एक्स छः एक्स है इन्हें भी हम आपस में जोड़ सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, ये दो एक्स का वर्ग ऋण तीन एक्स और ऋण छः एक्स दोनों ही ऋणात्मक है, तो यहाँ पे हमें हो जाएगा, यहाँ पे जो मिलेगा पद वो हो जाएगा नौ एक्स धन नौ, और इस पाँच को हम इधर ले आते हैं बराबर के तो ये ऋणात्मक हो जाएगा ऋण पाँच और दूसरी तरफ हमें मिलेगा शून्य। अब आगे यदि हम और इसे हल करें तो क्या हो जाएगा, ये दो एक्स का वर्ग ऋण नौ एक्स और धन नौ में से पाँच को घटाएंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगा चार बराबर शून्य। तो इस तरह से देखा आपने कि आसानी से हम इन समीकरणों को द्विघात समीकरण में बदल सकते हैं। ऐसे समीकरण जो पहली नज़र में हमें द्विघात तो नहीं लगते, लेकिन उन्हें हम द्विघात समीकरण में आसानी से बदल सकते हैं।